हेलो एवरीवन तो इस पार्ट की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि मैडम ने यूई को भी काफ़ी बातें सुना दी थी तो इस बात से वो आगे से भड़क जाती है। फाइट के दौरान अचानक मैडम की नज़र यूई के पहने हुए लॉकेट पे पड़ती है। वो तो शौक ही रह गई थी कि ये इसके पास कहाँ से आया। एक्चुअली में इनके हस्बैंड ने चाइल्ड की बर्थ के वक्त ये उसे और नन्ही बच्ची को इन्होंने गिफ्ट ही किया था। अब हॉस्पिटल से तो वो लॉकेट ही गायब हो गया, सो इनकी परेशानी तो बनती है। वो अब मेड को यूई की सारी इन्फॉर्मेशन निकालने का ऑर्डर दे देती हैं। इधर मॉम ने यूई को पहना लॉकेट वापस करने को कहा था कि ये मेरी बेटी का था और तुम्हारी मॉम ने उस वक्त उसे छीन ही लिया था। वो तो थी ही ऐसी। अब उसके सामने उनकी काफ़ी बुराइयां भी करने लगती है कि उन्होंने अपनी उल्टी हरकतों की वजह से ना सिर्फ खुद को बल्कि अपने हस्बैंड को भी डेथ के मुंह तक पहुंचा दिया। ये सुन के यूई फिर लॉकेट उन्हें वापस देती वहाँ से गुस्से में चली जाती है। शिन उसे रोकने की कोशिश भी करती है पर वो नहीं रुकी थी। मॉम को लॉकेट चाहिए था जो कि उन्हें मिल चुका होता है। सो नेक्स्ट टाइम के लिए वो तो शिन को भी वार्न कर देती हैं कि इसका जिक्र तुम किसी से भी मत कर देना। वो तो यही सोच कर परेशान ही हो रही थी कि कहीं मैडम को सारी सच्चाई का पता ही ना चल जाए, फिर तो जैन सारी आसाइशों से महरूम हो जाएगी। मॉम को मालूम हो चुका था कि यूई की बर्थ डेट और प्लेस तो बहुत डिफरेंट है, तो वो अब रिलीफ फील करती हैं कि शुक्र है उस लड़की का कनेक्शन हमसे नहीं है। जैन सपने में डर गई होती है कि जून उसका गला दबाने की कोशिश कर रहा है। अब अचानक मॉम ने उसे ब्रेकफास्ट के लिए जगा दिया था। वो तो उन्हें देख के डर जाती है कि ये मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही थी। अब फिर यहाँ पर वो तो फिर इन दोनों को धक्के मार के ही निकालने लगती हैं और इसी चक्कर में तो मॉम नीचे गिर के बेहोशी हो जाती हैं। फॉर्चुनेटली याओनेन वर्क के सिलसिले में यहीं पर ही आया था। वो अब फिर उन्हें रेस्क्यू करता है। अभी तो इनका उन्हें निकालने का चांस मिस ही हो गया था। अपनी इतनी हेल्प करने पर शिन फिर उसे थैंक्स कहती है। फ्लर्ट करने के चक्कर में इससे फिर मार भी खा ही बैठता है। यू भी इसे देखने आ चुका था। अब इसे जब पता चलता है कि जैन तो इसे पूरे घर में ढूंढ रही है, ये तो अब जल्दी से घर की बैक साइड से निकलने की करता है कि कहीं उसकी नज़र मुझ पर पड़ ही ना जाए। डैड को सारी स्टोरी का पता चल चुका था। उनकी तो तबीयत ही ख़राब होने लगती है कि आखिर इन्हें उन बेचारियों से क्या मसला है। वो तो हर हाल में मॉम और शिन को यहाँ से नहीं निकालने वाले थे। इस बात से गुस्सा होके जैन खुद ही घर छोड़ के जाने लगती है। डैड भी जाने देते हैं कि खुद ही वापस आ जाएगी। फैमिली से ज़्यादा फ़िक्र तो मॉम को ही हो रही थी। आखिर को वो उनकी सगी बेटी जो ठहरी। अब मेड से जब उन्हें पता चलता है कि वो होटल ही गई होनी है तो वो अब शिन के पास जाके उसे अपने साथ जैन को लेने जाने को कहती हैं कि वरना फिर तुम ये घर छोड़ के चली जाओ। वो भी सैड हो जाती है कि मॉम को मुझसे ज़्यादा फ़िक्र जैन की क्यों हो रही है।
वेल वो अब उनके साथ चलने को मान गई थी। ये इधर याओ के पास ही बैठी होती है। वो जितना उसे दूर जाने की कोशिश करता है उतनी ही ये क्लोज ही आने लगी थी। इतने में ये दोनों भी वहाँ पर पहुँच आई थी। वो तो अब एक शर्त पे ही जाने के लिए मानी थी कि शिन नील डाउन होके उससे अपोलोजाइज करे। अब उस बेचारे की कोई भी गलती नहीं थी, फिर भी मजबूरी में उसे ये करना पड़ता है। अब जाके वो फिर मानती है। याओ को यहाँ पर शिन के लिए काफ़ी बुरा लगता है। वो इन दोनों को अपने साथ चलने को कहता है कि जाना तो एक ही घर में ही है ना तुम लोगों ने। पर शिन मॉम को भेज के खुद तो वॉक करके ही वहाँ से जाने लगी थी। आज मॉम के रवैये ने उसे बहुत ही हर्ट किया था। रात भी हो चुकी होती है। ठंड के साथ साथ उसे काफ़ी भूख भी लग रही थी, पर इस वक्त उसके पास कुछ भी नहीं था। रेन भी स्टार्ट हो जाती है। याओ को तो शिन की टेंशन होने लगी थी, पता नहीं वो लड़की अभी तक घर भी पहुंची होगी या नहीं। वो तो एक शॉप के बाहर ही बैठ जाती है। घर पे मॉम को भी फिक्र होने लगी थी कि आखिर वो कहाँ रह गई, अभी तक पहुंची क्यों नहीं है, ना ही वो उनकी कोई कॉल्स पिक कर रही थी। आखिरकार याओ को वो फिर मिल ही जाती है। फीवर की वजह से शिन तो बेहोश ही हो चुकी थी। ये उसे उठा के अब घर ही ले जाने लगता है। उनकी बेटी को ढूंढ के लाने पर वो उसे थैंक्स कहती हैं। अब याओ ने उन्हें ये बात जैन को ना बताने को कहा था कि वो फिर से इसे बुली ही ना करना स्टार्ट कर दे। पहले ही वो इसे बहुत हेट करती है। जैन की फ्रेंड जी उसकी ड्रेस देख रही होती है, तब उसे याद आता है कि ये तो जून ने उसे दी थी। इसी बात को रिमेंबर करके वो तो एकदम गुस्सा ही करने लगती है। इस बात से ये भी परेशान हो गई थी कि इससे क्या हो गया। उसने तो अब जी को जून के क्लोज जाने का ही ऑर्डर दे दिया था कि तुम्हें उसके पास एक कैमरा है वही चुरा के लाना है। वो भी अपनी फ्रेंड की खातिर मान जाती है। शिन मॉम को अपने पास देख के खुश हो जाती है कि चलो इन्हें मेरी कुछ तो फिक्र है। वो भी तो इससे कल वाले बिहेवियर को लेके सॉरी बोलती हैं। यूई तो इसकी कॉल से पिक नहीं कर रही थी, ये काफ़ी परेशान होती है। अब इधर यू भी बैठा था तो उसकी नज़र इस पे पड़ ही जाती है। वो तो इसकी पेंटिंग ही बनाने में बिजी होता है और साथ में कोल्ड होने की वजह से इसे अपना कोट भी आगे से आगे पहनाता है। ये देख के वो तो फिर स्माइल ही करने लगी थी। आज तो स्पेशल वो तो इसे अपने रूम में भी लाता है, जहाँ पर किसी को भी आने की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं थी। आज स्पेशली वो इसे ही ले आया था। आखिर को ये इसके लिए बहुत इम्पोर्टेंट जो थी। वो जब इसकी बनाई हुई पेंटिंग इसे देता है तो ये देख के वो खुश हो जाती है। याओ भी फिर इन दोनों को देख ही लेता है। वो तो इसकी पेंटिंग लेके भागने ही लगा था कि बस ये मेरे फ्रेंड की कलाकारी है कि तुम इतनी अच्छी दिख रही हो, वरना शक्ल तुम्हारी प्यारी नहीं है। इसी दौरान उसका मोबाइल भी गिर के टूट जाता है। शिन तो अब उस पर भड़क के वहाँ से साइड पे ही चली गई थी। अब हमें पता चलता है कि यू बहुत जल्द इसका ऑफिस ज्वाइन करने वाला है और वो इस बात से खुश भी था।
डैड की और याओ की तो बिल्कुल भी नहीं बनती थी, हालांकि उसकी मर्ज़ी नहीं थी, फिर भी ज़बरदस्ती उन्होंने उसकी शादी की डेट फिक्स करने का फ़ैसला कर लिया था। उसने भी यू को इनकी इजाज़त के बिना ही वर्क पे रखा था। डैड को जब ये पता चलता है तो वो गुस्सा हो जाते हैं। इसकी स्टेप मॉम तो जून की शादी जैन से करवाना चाहती थी। ये बात वो जब इनसे करती हैं, डैड तो फिर इस बात के बिल्कुल भी हक में नहीं होते। अब नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि ये तो यूई को ढूंढने ऑफिस आ चुकी थी और यहाँ आकर उसे पता चलता है कि वो तो कब की रिज़ाइन दे के जा चुकी है। उसके लिए यह फ़िक्रमंद हो गई थी। यू ने तो अपने साथ साथ शिन को भी जॉब दिलवाने का सोच लिया था। डैड को भी उसका आइडिया काफ़ी पसंद आता है कि ऐसे ही तो वो फिर रही है, चलो जॉब ही मिल जाएगी। शिन जुई को ग्रेवयार्ड ढूंढने आई थी। इधर याओ भी आया होता है। वो अपनी मॉम को बहुत मिस करने लगता है कि कैसे डैड की मिस्ट्रेस की वजह से ही उनकी डेथ हो गई थी और बस यही रीज़न था कि वो आज तक उनसे हेट ही करता आया है। अब यहाँ पर उसकी नज़र शिन पे पड़ ही जाती है, वो भी उसे ही देख रही थी। दोनों ने अपनी अपनी स्टोरीज एक दूसरे से शेयर कर दी होती हैं। शिन उसे बताती है कि मुझे तो यकीन है कि मेरे डैड ज़िंदा हैं, किसी ना किसी दिन मैं उनसे ज़रूर मिल लूँगी। दोनों फिर ड्रिंक भी करने लगते हैं। वो वापस याओ के साथ जाने का सोचती है कि चलो एक सहारा तो है। अब वो तो ड्रंक हो चुका था, इसलिए कार ड्राइव नहीं कर सकता था। रात तो उन्होंने होटल में ही स्पेंड करनी थी, वो भी मजबूरी में शिन को उसके साथ करनी पड़ती है क्योंकि अभी वापस जाने का तो उसे टिकट नहीं मिल सकता था। रात को बाहर तो इतनी खौफनाक आवाज़ें आ रही होती हैं कि याओ तो डर ही जाता है। वो इसके रूम में सोना चाहता था। अब शिन भी इसके हाथ पांव बांध के ही वहाँ स्टे करने की इजाज़त दे ही देती है। लेकिन शिन का ये सब करने का भी क्या फ़ायदा, ये तो फिर भी बेड पे उसके साथ घुस ही गया होता है। अब जब उसकी आंख खुलती है तो वो धक्के मार के इसे बेड से नीचे उतार देती है। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई यहाँ पे आने की। अगले दिन वो तो लेटर छोड़ के वहाँ से चली गई थी, जिसे देख के वो तो स्माइल करने लगता है। इसे तो उससे लव हो ही चुका था। यू ने शिन को जॉब की खुशखबरी दे दी होती है। वो भी हैप्पी के चलो डिग्री के बिना ही मुझे वर्क मिल गया। वो इसे फिर थैंक्स कहती है। मॉम इन्हें साथ में देख के गुस्सा ही होने लगी थी। ऑफिस के पहले दिन ही इधर तो इसकी मॉम ने उसे न्यू ड्रेस भी दिलवा दी थी। उन्हें उसके लिए बहुत अच्छा लगता है कि चलो मेरी इस बेटी को एक स्टेबल जॉब तो मिल गई है। ये तो चल के ही जाने लगी थी, पर यू इसे लिफ्ट देता है कि हमने आखिरकार एक ही ऑफिस तो जाना है। अब उधर जाके इसकी नज़र यूई पे पड़ती है जो कि यहीं पर काम करने आ चुकी थी। अभी भी वो इससे काफ़ी नाराज़ होती है। इसे ये भी गॉसिप्स सुनने को मिलती हैं कि यहाँ का बॉस तो बहुत ही ज़्यादा खड़ूस है, सभी को तकरीबन उससे नफ़रत ही थी। अब फिर शिन को पता चलता है कि जिस ऑफिस में वो आई है वो किसी और का नहीं बल्कि याओ का ही है।
वो तो परेशान ही हो गई थी कि जो मैंने रात को इसे किक्के मारी थी, कहीं बदला लेने के लिए वो मुझे आज के दिन जॉब से फायर ही ना कर दे। और इसी के साथ ही ये पार्ट ख़त्म हो जाता है। Thanks for watching.